हेलो दोस्तों, welcome to the YouTube channel Genius Commerce Academy यानी कि GCA। आज की क्लास में हम लोग जानेंगे CA Foundation के बारे में सभी कुछ। तो आइए चले शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं कि अगर आप CA Foundation करना चाहते हैं तो आपको किन किन बातों को जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे इसका ऑफिशियल वेबसाइट है I C A I dot O R G और यहाँ पर ICAI का पूरा नाम है the Institute of Chartered Accountants of India. CA Foundation का कोर्स रेगुलर कोर्स नहीं है, डिस्टेंस मोड कोर्स है, मतलब आपको कोई स्कूल कॉलेज जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप बहुत आसानी से ये कोर्स कर सकते हैं। और यहाँ पर जो आपको सब्जेक्ट्स पढ़ने के लिए मिलेगा वो टोटल चार है, मतलब अकाउंट्स, लॉ और economics, accounts, law, economics and mathematics, ये टोटल चार सब्जेक्ट होते हैं। Passing Marks हर एक सब्जेक्ट में आपको फोर्टी मार्क्स लेकर आना है, लेकिन एग्रीगेट आपका टू हंड्रेड होना चाहिए। मतलब आपके थोड़े से जैसे अकाउंट्स में सिक्सटी हो गए, लॉ में फोर्टी, इकोनॉमिक्स में फिफ्टी और मैथमेटिक्स में फिफ्टी, तो इस तरीके से टू हंड्रेड, तो फिर आप CA Foundation का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाएंगे। मतलब मिनिमम Passing Marks तो फोर्टी है हर एक सब्जेक्ट में, लेकिन एग्रीगेट में आपका टू हंड्रेड भी होना चाहिए, तभी आप CA Foundation exam qualify कर पाएंगे। अभी फ़िलहाल अगर आप admission लेना चाहते हैं तो नाइन्टी फोर हंड्रेड के करीब कॉस्ट पड़ेगा और एग्ज़ाम फॉर्म भरते समय आपको फिफ्टीन हंड्रेड पे करना होता है। एग्ज़ाम जो है फ़िलहाल ऑफलाइन होता है, मतलब एक सेंटर पर जाकर आपका एग्ज़ाम होगा और ये ईयर में दो बार होता है, एक मई में और एक नवंबर में। डेट आगे पीछे हो सकते हैं, कोविड की वजह से अभी तो फ़िलहाल थोड़ा आगे पीछे ज़्यादा हो रहा है। और अगर आप इसमें admission लेना चाहते हैं तो ट्वेल्थ में आपके मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तभी आपको CA Foundation के एग्ज़ाम में admission मिल सकता है। ये तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशंस थे। अब हम लोग सब्जेक्ट्स में क्या-क्या कंटेंट होते हैं इनको हम लोग देख लेते हैं, मतलब अकाउंट्स, लॉ, इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स में कौन-कौन से कंटेंट हैं इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। अकाउंट्स की बात करते हैं। अकाउंट्स में टोटल दस यहाँ पर चैप्टर आपको मिलेगा। जो पहला दूसरा चैप्टर है वो थ्योरेटिकल चैप्टर है, जो कि आपने एलेवेंथ में पढ़ा होगा। इसके बाद बैंक रिकॉन्सिलेशन भी आपने एलेवेंथ में पढ़ा था। इन्वेंट्री एक नया चैप्टर यहाँ पर आपको मिलेगा। डेप्रिसिएशन एलेवेंथ वाला भी है और थोड़ा सा एडवांस भी है यहाँ पर डेप्रिसिएशन, मतलब डेप्रिसिएशन में एक पार्ट ज़्यादा है। इसके बाद आपका जो छठा चैप्टर है वो अकाउंटिंग फॉर स्पेशल ट्रांजेक्शन्स, इसमें आपको रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर और एक दो थोड़े नए चैप्टर आपको पढ़ने हैं, जैसे अकाउंट करेंट और एवरेज ड्यू डेट। तो ये दो नए चैप्टर आपको मिलेंगे जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा होगा मे बी। और फाइनल अकाउंट चैप्टर जो है वो बिल्कुल एलेवेंथ क्लास की ही तरह है। इसके बाद पार्टनरशिप में admission, रिटायरमेंट और डेथ एंड डिजोल्यूशन, ये सभी आपको पार्टनरशिप अकाउंटिंग में पढ़ना है। नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आपने ट्वेल्थ में या एलेवेंथ में पढ़ा ही होगा। इसके अलावा जो लास्ट चैप्टर है वो अकाउंटिंग फॉर कंपनी, जिसमें issue of shares and debentures के बारे में आपको पढ़ना है। तो ये तो अकाउंट था, कुछ आसान ही है अकाउंट, ज़्यादा टफ नहीं है।
अगर बिजनेस लॉ की बात करें तो बिजनेस लॉ में ये टोटल आपका, आपके लिए न्यू होगा। अगर आप ट्वेल्थ के बाद CA Foundation कर रहे हैं तो आपके लिए बिल्कुल ही नया होगा, क्योंकि इसमें आपको लॉ पढ़ना है। टोटल पाँच लॉ हैं, जैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है, एलएलपी है एंड कंपनीज एक्ट है। बट यहाँ पर आपको सभी लॉ में बेसिक चीज़ों को पढ़ना है, सो सेल्फ स्टडी करके आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं इसको, कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं आएगी। And business correspondence and reporting, ये आपने अगर एलेवन ट्वेल्थ में इंग्लिश आपने रखा होगा तो बिल्कुल उसी की तरह है, जैसे आप देख सकते हैं इसके सिलेबस में कि कम्युनिकेशन है, सेंटेंसेज हैं, vocabulary, passage and note making, basics of writing, तो प्रेसी राइटिंग, आर्टिकल राइटिंग, इन सब चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे पढ़ना है। तो ये कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। मतलब अगर लॉ की बात करें तो लॉ में दो पार्ट हैं, एक पार्ट ए में तो आपको पांच लॉ पढ़ने हैं और पार्ट बी जो है वो बहुत कुछ इंग्लिश है, मतलब यहाँ पर आपके पास ग्रामेटिकली चीज़ों को कुछ ज़्यादा यहाँ पर पढ़ना है। आइए अब देखते हैं मैथ्स का सिलेबस। मैथ्स का सिलेबस थोड़ा सा टफ है, अगर आपके, आपने एलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स नहीं रखा है तो फिर ये आपके लिए बड़ा मुश्किल सा काम होगा। यहाँ पर आपको क्लास लेने की ज़रूरत पड़ेगी CA Foundation अगर आप करना चाहते हैं तो। और अगर आपने एलेवन ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स रखा होगा तो फिर तो ये आपके लिए बहुत आसान है, क्योंकि यहाँ पे भी रेशियो, प्रोपोर्शन, इक्वेशन, मैट्रिक्स और linear, inequalities, time value of money है जो थोड़ा सा न्यू होगा, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस हैं, सीक्वेंस एंड सीरीज हैं। मैथ्स में तीन पार्ट हैं। पार्ट ए में तो आप देख रहे हैं वन से लेकर एट चैप्टर हैं। पार्ट बी में कुछ लॉजिकल रीजनिंग है जिसको भी आप सेल्फ स्टडी से कर सकते हैं। और पार्ट सी बहुत ही आसान है, स्टैटिक्स है। इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो इकोनॉमिक्स का सिलेबस बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इकोनॉमिक्स में जैसे nature and scope of business economics है, उसके बाद theory of demand and supply है, theory of production and cost है। तो ये सब आपने इलेवन ट्वेल्थ में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। कुछ थोड़ा सा नया आएगा, जैसे टाइप्स ऑफ मार्केट्स में कुछ ज़्यादा थोड़ा सा सिलेबस है, और बिजनेस साइकिल, ये एक आपके लिए थोड़ा सा न्यू होगा। वैसे बहुत कुछ आसान है, सेल्फ स्टडी से निकाल सकते हैं। मैं इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको देखने में बहुत आसानी हो। तो ये है इकोनॉमिक्स का सिलेबस। टोटल मैंने यहाँ पर पाँच ही रखा है, पाँच ही पार्ट्स हैं इसमें। आप इन्हीं के उन्होंने चैप्टर्स थोड़े से ज़्यादा कर दिए हैं, बट पाँच ही पार्ट्स हैं। तो ये टोटल CA Foundation अगर आप करना चाहते हैं तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थे, जिन इन्फॉर्मेशन को जानने के बाद आपके लिए ये डिसीजन लेना बहुत आसान होगा कि करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो आई होप इस वीडियो से आपको बहुत कुछ जानकारी मिली होगी। और भी मैं कुछ वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको CA Foundation से रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video. और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक द वीडियो, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thanks for watching the video. We will continue in the next.